जी देखिए, कोर्ट ने तो फैसला दे दिया है कि नीरव मोदी का प्रत्यर्पण कर दिया जाए हिंदुस्तान के लिए। अब जो ऑर्डर कॉपी है और जो फाइल है नीरव मोदी के प्रत्यर्पण की, उसे यूके के होम ऑफिस में भेजा जाएगा और वहां पर 28 दिन का समय रहेगा होम ऑफिस के पास में, ताकि वो वहां पर सेक्रेटरी उस पर हस्ताक्षर करें। और अगर नीरव मोदी हाईकोर्ट में, यूके के हाईकोर्ट में अपील नहीं करता है, तो उसके बाद में उसे 28 दिन के अंदर हिंदुस्तान लाया जा सकता है। लेकिन अगर नीरव मोदी
ये ये 28 दिन बाद होगा मुनीश, या जब 28 दिन का समय ले लेगी प्रीति पटेल लेंगी और उसके बाद ये होगा?
जी देखिए, 28 दिन का वक्त होगा प्रीति पटेल के पास में अब जो पेपर्स हैं एक्सट्रेडिशन के उसको साइन करने के लिए। अगर 28 दिन के अंदर में नीरव मोदी वहां की हाईकोर्ट में अपील कर देता है तो उसके बाद फिर से यही प्रक्रिया शुरू होगी। नीरव मोदी के बाद में एक बार फिर से पूरा का पूरा केस चलेगा।
नहीं, लेकिन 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 मनीष, यही बात हम साहिल से भी पूछ रहे थे, नीरव मोदी को क्या अदालत, जो फैसला ब्रिटेन की वेस्टमिंस्टर अदालत ने किया है, वही साहिल से हम जानना चाह रहे थे, क्या यह अधिकार दिया है कि वो अपील कर सके या सीधे सीधे अब प्रत्यर्पण के कागजात पर हस्ताक्षर होंगे और नीरव मोदी भारत लाया जाएगा बस?
हाई जी जी देखिए, अगर पूरी प्रक्रिया की बात करें तो कोर्ट ने अपना फैसला दे दिया है। इस फैसले को नीरव मोदी के पास में अधिकार है चुनौती देने का यूके के हाई कोर्ट में, वहां पर वो चुनौती दे सकता है। उसे सिर्फ और सिर्फ जजमेंट की कॉपी और अपने जो वकील है उनसे बात करनी पड़ेगी। नीरव मोदी उसके बाद में हाई कोर्ट में जाकर बोल सकता है कि मैं इस फैसले के खिलाफ में चुनौती डालना चाहता हूं। अगर वो चुनौती डालता है तो हाई कोर्ट से फिर से एक पत्र जाएगा यूके के होम ऑफिस में, जहां पर बताया जाएगा कि जिस शख्स का एक्सट्रेडिशन किया गया है, जिसका प्रत्यर्पण किया गया है, उस शख्स के खिलाफ में अभी मामला चलेगा, इसके लिए उसको देश से बाहर न भेजा जाए। तो ये तो पूरी की पूरी प्रक्रिया है, इसमें लगभग एक महीने, अगर दिनों की बात करें तो 28 दिन का वक्त लगता है। तो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया है। लेकिन कोर्ट ने जिस तरह से फैसला दिया हुआ है उसमें कुछ बातें बहुत ज्यादा मायने रखती हैं। उसमें जो यूके के कोर्ट ने फैसला दिया उसमें नीरव मोदी के खिलाफ में तीन बड़ी बातें कही हैं।
ठीक है, बताइए।
उसमें उन्होंने साफ कहा हुआ है कि बैंक अधिकारियों के साथ में नीरव मोदी ने मिलकर पूरा का पूरा जो एक जाल था वो रचा था। उसके अलावा नीरव मोदी ने मनी लॉन्ड्रिंग किया है। तीसरी एक महत्वपूर्ण बात बोली है कि अगर नीरव मोदी हिंदुस्तान में वापस जाता है तो बहुत ज्यादा अनुमान यह है कि नीरव मोदी को वहां पर दोषी करार दिया जाएगा। और जो उसने बहाने बनाए थे कि जो उसकी मेंटल हेल्थ, यानी कि उसका जो दिमागी, आप कह सकते हैं कि दिमागी रूप से वो स्वस्थ नहीं है, वो कहीं ना कहीं हिंदुस्तान में जाने के बाद भी उसका ख्याल रखा जा सकता है। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए कोर्ट ने नीरव मोदी की एक भी बात नहीं सुनी और हिंदुस्तान के जो इंडियन अथॉरिटीज हैं, जांच एजेंसियां हैं, उनके लिए ये एक बड़ा फैसला है, क्योंकि उनको कहीं ना कहीं लग रहा है कि नीरव मोदी को जल्द ही हिंदुस्तान वापस लाया जा सकता है।